हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
चीन के द्वारा जब भी कोई खास कदम उठाया जाता है तो भारत सहित आसपास के पड़ोसी देश को लेकर के एक चौंकाने वाली खबर जैसी स्थिति सामने आ जाती है और ऐसे में भारत सहित इन सभी देशों को चौकन्ना होने की भी नसीहत कहीं ना कहीं चीन देता है। दरअसल अभी हाल ही में चीन के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण stealth प्रौद्योगिकी से सुसज्जित एक एयरक्राफ्ट को लेकर के जानकारी दी गई है और 12 से 17 नवंबर के बीच में चीन में एक एयर शो का आयोजन किया जाने वाला है। कहां पर? तो झूहाई झूहाई एयर शो में इस stealth प्रौद्योगिकी से सुसज्जित इस महत्वपूर्ण एयरक्राफ्ट के बारे में बहुत ही विस्तार से बताया जाएगा, उसको एग्जीबिशन के तौर पर सामने लाया जाएगा और ऐसे में निश्चित तौर पर चीन के द्वारा जो ये उपलब्धि है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है इस पार्टिकुलर रीजन में। कौन सा पार्टिकुलर रीजन? तो एशिया प्रशांत का क्षेत्र। आप यहाँ पर नक्शे में देख रहे होंगे कि एशिया प्रशांत का ये जो पार्टिकुलर रीजन है किस तरीके से स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। दोस्तों, आज की चर्चा में हम लोग इन्हीं खास पहलुओं पर विस्तार से बातचीत करेंगे और ये भी समझेंगे कि आखिर चीन के द्वारा जो ये स्टेप उठाया गया है इसको लेकर के अमेरिका को क्यों दिक्कत महसूस हो रही है, अमेरिका के संदर्भ में इन पूरी स्थितियों का क्या कुछ लेना देना है, यहाँ पर इसके बारे में भी बातचीत करेंगे। इसके अलावा हम लोग ये भी समझेंगे कि भारत की स्थिति राइट now Asia प्रशांत क्षेत्र में fighter jets और या फिर कहें कि एयर डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में चीन की तुलना में कहां बैठती है स्थिति इसकी, वो भी समझने वाली बात है। तो यहां पर इन सभी पहलुओं पर हम लोग विस्तार से बातचीत करने वाले हैं और निश्चित तौर पर यह टॉपिक आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है इंटरनेशनल रिलेशन के ख्याल से, और साथ ही यदि आपकी रुचि है अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित गतिविधियों को जानने, समझने, सीखने में, तो निश्चित तौर पर यह टॉपिक आपके लिए बहुत बहुत उपयोगी हो सकता है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आप सभी महत्वपूर्ण डायमेंशंस को अच्छे से विस्तार से समझ सकें। आइए हम लोग यहाँ पर जो हेडिंग है इस न्यूज़ की उसको थोड़ा देख लें। इसमें कहा जा रहा है कि why China's new weapons at Zhuhai air show 2024 is worrying for its neighbours. जैसा कि वही मैंने आपको संकेतित भी किया कि भारत सहित जो भी कई महत्वपूर्ण पड़ोसी देश हैं, चीन के पड़ोसी देश हैं, यदि मैं दक्षिण चीन सागर शब्द का इस्तेमाल करूं तो आप समझ पाएंगे कि दक्षिण चीन सागर एक स्ट्रैटेजिकल लोकेशन है। आप मैप में देख रहे होंगे कि दक्षिण चीन सागर का जो इलाका है ये कई महत्वपूर्ण देशों से जुड़ा हुआ है, जहां एक तरफ चीन, वियतनाम, फिलीपींस और कई सारे जो महत्वपूर्ण देश हैं वो यहाँ पर अपना हित साधते हैं। और ऐसे में चीन के द्वारा जो ये एयर शो का आयोजन किया जा रहा है और इस एयर शो में जिस महत्वपूर्ण stealth प्रौद्योगिकी से युक्त जे थर्टी फाइव ए एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल किया जाने वाला है, तो इसी के संदर्भ में हम लोग आगे की गतिविधियों को भी एक एक करके देख सकते हैं। ये जो आप सामने इमेज देख रहे हैं ये दरअसल इसी जे थर्टी फाइव ए एयरक्राफ्ट का है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जब मैं बात कर रहा हूं चीन के एयर शो की, तो उस एयर शो में केवल इसी एयरक्राफ्ट को एग्जिबिट नहीं किया जाएगा, बल्कि इसके साथ साथ में और भी कई सारे जो खास महत्वपूर्ण इसके हथियार हैं इसको भी जरूर यहाँ पर प्रदर्शनी के तौर पर शामिल किया जा रहा है। लाइकवाइज एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो विपन है वो है एच क्यू, ये नाम है, ऐसा नहीं है कि कोई ये अल्फाबेट मैं यूं ही लिख रहा हूं। ये एच क्यू नाइनटीन एक मिसाइल के तौर पर जाना जाता है और यह जो मिसाइल है यह एयर डिफेंस के लिहाज से बहुत बड़ी भूमिका निभा सकता है। एयर डिफेंस के लिहाज से इसकी भूमिका यहाँ पर मानी जाती है। और दोस्तों इसकी खासियत जानते हो क्या है? इसकी खासियत ये है कि ये हाई स्पीड अटैक कर सकता है, बहुत ही तेजी से ये अटैक कर सकता है और रक्षा पहुंचा सकता है इस देश को, है ना। तो यहाँ पर इसकी जो खासियत है ध्यान में रखिएगा, ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा जो महत्वपूर्ण है वो है जे फिफ्टीन। जे फिफ्टीन जो एयरक्राफ्ट है वो भी एक महत्वपूर्ण stealth प्रौद्योगिकी से युक्त एयरक्राफ्ट है जो कि चीन के पास में है राइट नाउ. इसके अलावा जो थर्ड महत्वपूर्ण मैंने बात की आपसे वो है जे थर्टी फाइव ए एयरक्राफ्ट, जो कि खुद stealth प्रौद्योगिकी से सुसज्जित है और साथ ही इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये अमेरिका से संबंधित एक खास एयरक्राफ्ट जिसका नाम है एफ थर्टी फाइव उससे मिलता जुलता है। आखिर ये बात क्यों की जा रही है और इस बात के पीछे के आधार क्या हैं, ये भी मैं भी आगे चर्चा में बताऊंगा, तो आप समझ पाएंगे कि आखिर अमेरिका से इसका क्या कुछ लिंक दिख रहा है। तो यहाँ पर इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जल्दी से बता दूं कि stealth प्रौद्योगिकी का मतलब क्या होता है। बहुत ही मोटे तौर पर लेमैन लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊं तो आप जरा इस वीडियो को देखिए जिसमें कुछ स्नाइपर्स हैं जो कि झाड़ियों में छिपे हुए हैं, आप देख रहे होंगे, और किस तरीके से इन्होंने अपनी वेशभूषा बना रखी है पता ही नहीं चल पा रहा है कि ये दरअसल कोई आ, सैनिक है या फिर आ, पत्ते हैं, सूखे पत्ते हैं, या फिर कुछ इस तरीके की स्थितियां देखी जा रही हैं, है ना।
और इसी तरीके से जो एयर डिफेंस की यदि हम बात करते हैं तो एयर डिफेंस में भी कई सारे जो देश हैं वो अपने स्तर पर कोशिश करते हैं कि हम भी एयर डिफेंस के मद्देनज़र अपने महत्वपूर्ण एयरक्राफ्ट्स में stealth प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करें। और stealth प्रौद्योगिकी के अंतर्गत दोस्तों क्या किया जाता है कि कुछ रसायनों का लेप लगाया जाता है और उस लेप के माध्यम से कोशिश की जाती है कि जो रिफ्लेक्शन है और जो एब्जॉर्प्शन की कैपेसिटी है वो उस पार्टिकुलर एयरक्राफ्ट में डेवलप हो जाए। जाहिर सी बात है कि यदि नीचे से रडार के माध्यम से जो रेज हैं वो यदि उस पार्टिकुलर एयरक्राफ्ट से टकराएं तो वह एयरक्राफ्ट अपने stealth प्रौद्योगिकी के कारण, अपने उस खास प्रकार के रसायनों के लेप लगे रहने के कारण वह या तो उन किरणों को अवशोषित कर सकता है या फिर उन्हें परावर्तित कर सकता है और ऐसे में पता ही नहीं चलेगा कि कोई एयरक्राफ्ट किसी टारगेट पर अटैक करने वाला है। और इस तरीके से ये जो प्रौद्योगिकी है काम करती है। तो यहाँ पर मैंने केवल एक लेमन लैंग्वेज में आपको यहाँ बता दिया है कि जो stealth प्रौद्योगिकी है वह इस तरीके से जो है आ, किसी भी वायुयान को खास विशेषता से उन्नत कर देता है और इस लिहाज से वह जो वायुयान है, वह जो fighter jet होता है, वह दुश्मन को बहुत तेजी से मार सकता है, उसको धराशायी कर सकता है। तो ये सारी जो गतिविधियां हैं यहाँ पर ध्यान में रखने की आवश्यकता है। दोस्तों अब हम लोग थोड़ा सा आगे बातचीत करें कि आखिर जब हम लोग ये देख रहे हैं कि F thirty five जो कि अमेरिका से संबंधित एक महत्वपूर्ण fighter jet है और इसमें भी stealth प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया गया है, वहीं दूसरी तरफ जो चीन की बात की जा रही है j-35, ये किस तरीके से एक दूसरे से सिमिलरिटी से मिलता जुलता दिख रहा है, किस आधार पर इसके संदर्भ में बातें कही जा रही हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि कई बार पहले भी समाचारों में आया था और यदि हम थोड़ा और पहले की बात करें तो साल 2009 के आसपास में ऐसी जानकारी मिल रही थी कि चीनी हैकर्स के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को हैक कर लिया गया था जो कि अमेरिकी रक्षा से संबंधित थी वो जानकारियां, और उसी के माध्यम से उनके द्वारा जो stealth प्रौद्योगिकी है, एयरक्राफ्ट stealth प्रौद्योगिकी है, उसका नाजायज़ तरीके से इस्तेमाल किया गया और दिन उसी का इस्तेमाल करते हुए जो चीन है उसने इस नए विमान को ईजाद किया है। और जो सिमिलरिटी है उसमें आ, ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं उसकी कॉपी ही है, है ना। तो इस लिहाज से ये सारे तर्क दिए जा रहे हैं। हालांकि जो F thirty five अमेरिका का विमान है और जो J thirty five A चीन का विमान है, यहाँ पर जो एक डिफरेंस है वो भी कहीं ना कहीं दिख रहा है। और कुछ जो विद्वान हैं, कुछ जो एक्सपर्टाइज हैं, वो यहाँ तक कह रहे हैं कि देखिए साहब, जो बातें कही जा रही हैं, जो तर्क दिया जा रहा है कि नहीं नहीं ये दोनों एकदम सिमिलर ही है, बिल्कुल एक जैसा ही है, दरअसल एफ थर्टी फाइव को ही एक नए रूप में जे थर्टी फाइव ए के तौर पर चीन पेश कर रहा है, तो ऐसा नहीं है, बल्कि कुछ खास अंतर भी हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो एफ थर्टी फाइव जो अमेरिका का विमान है, इसमें सिंगल इंजन का इस्तेमाल किया गया है, एकल इंजन का इसमें इस्तेमाल होता है। गेटिंग इट और नॉट. इसके अलावा ये जो विमान है यह सिंगल सीट एवं सुपरसोनिक क्षमता से युक्त होता है। Getting it. इसके अलावा जो जे थर्टी फाइव ए है, इसमें ट्विन इंजन का इस्तेमाल किया गया है, ट्विन इंजन का इसमें इस्तेमाल किया गया है। Getting it. वहीं जो एफ थर्टी फाइव है, इसमें एस टी ओ वी एल का इस्तेमाल किया गया। एस टी ओ वी एल का मतलब होता है कि short take off and vertical landing, यानी कि बहुत ही कम दूरी में ही ये टेक ऑफ कर सकता है, उड़ान भर सकता है और वर्टिकल लैंडिंग करने की क्षमता इस एफ थर्टी फाइव जो जेट है, fighter jet है, इसमें है, लेकिन इसमें एस टी ओ वी एल की क्षमता नहीं है। तो इस लिहाज से भी कुछ जो बेसिक डिफरेंसेस हैं एफ थर्टी फाइव और जे थर्टी फाइव ए के बीच में, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा जो जे थर्टी फाइव ए है, इसके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि भैया एफ थर्टी फाइव जो अमेरिका का मिसाइल है वो उतना अधिक चिकना और थोड़ा पतला नहीं है जितना कि जे थर्टी फाइव ए मिसाइल है। और इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि चीन ने अपने लेवल पर कहीं बेहतर तरीके से इस तरीके इस मिसाइल का निर्माण किया है। तो यहाँ पर ये कुछ जो बेसिक डिफरेंसेस है इन दोनों के परिप्रेक्ष्य में हमें दिख रहे हैं। और जो अगली बात है, अगली बात इसलिए महत्वपूर्ण है कि भाई जहां हम बात कर रहे हैं चीन के बारे में, वहीं हमें भारत के बारे में भी विचार करने की ज़रूरत पड़ जाती है। मैंने आपको शुरू में भी बताया कि ठीक है, चीन के द्वारा एक खास प्रौद्योगिकी के माध्यम से एक खास fighter jet का विकास किया गया है, ये अच्छी बात है, चीन के लिए अच्छी बात है, लेकिन भारत निकटतम पड़ोसी देशों में से एक है। और इसके अलावा चीन की भूमिका, जैसा कि मैंने आपको बताया, दक्षिण चीन सागर वाले क्षेत्र में किस तरीके से हाल के समय में बढ़ी है, जो उसने अपना प्रभाव विस्तारित किया है, ये अपने आप में महत्वपूर्ण है।
इसके अलावा जो हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन का प्रभाव है वो कहीं ना कहीं देखा जा रहा है। अलग-अलग स्तरों पर उसने न जाने कितने रणनीतियों का इस्तेमाल किया है, बंदरगाहों का निर्माण किया है, है ना। और ऐसे में भारत सहित कुछ ऐसे देश वहां पर अपनी भूमिका निभाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि चीन से अपनी स्थिति को और अधिक मजबूत करना चाहते हैं। और उनमें से एक खास देश है अमेरिका। और भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने क्या बना रखा है तो क्वाड का निर्माण कर रखा है। और ये क्वाड कहां पर काम करता है तो फिर आईपी यानी कि इंडो पैसिफिक क्षेत्र में, हिंद प्रशांत क्षेत्र में ये काम करता है। गेटिंग इट ऑन तो ये चीजें भी आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है कि एक देश के द्वारा एक खास हथियार का इस्तेमाल करना या उसका निर्माण करना कहीं ना कहीं उस पार्टिकुलर क्षेत्र की जो डिप्लोमेसी है, उस पार्टिकुलर क्षेत्र की जो सुरक्षा है, उससे भी जुड़ी हुई होती है। इसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं, है ना। तो यहां पर इस बात को हमेशा ध्यान में रखने की आवश्यकता है। और वहीं जब हम भारत के संदर्भ में विशेष करके बातचीत करते हैं दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा कि भारत के पास में अभी तक एज सच कोई खास डेवलप्ड fighter jet की सुविधा नहीं है। भारत के पास में राइट नाउ कुछ महत्वपूर्ण जो fighter jets हैं वह विद्यमान हैं, लेकिन वो उतने डेवलप्ड नहीं है, उतने उन्नत नहीं है कि चीन के आगामी इन महत्वपूर्ण तकनीकों से सुसज्जित विमानों का मुकाबला कर सके, है ना। तो ऐसे में भारत को भी सावधान हो जाने की जरूरत पड़ जाती है। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि राइट नाउ भारत के पास में जो महत्वपूर्ण मिसाइल्स हैं, सॉरी जो महत्वपूर्ण fighter jets हैं वो है मिग 21, वो है जगुआर। आपने निश्चित तौर पर इनका नाम सुना होगा। जो मिग 21 है इसके बारे में तो कहा जा रहा है कि साहब इसका 2025 से फेज्ड आउट मैनर में अब इसको बाहर भी किया जाएगा, क्योंकि बहुत पुराने समय से इसका इस्तेमाल किया जाता रहा है, है ना। इसके अलावा जो भारत के पास में एक महत्वपूर्ण जो वायु सुरक्षा प्रणाली है वो है राफेल। आपको पता है कि ये राफेल किससे मिला है? मैं नहीं बताऊंगा, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये राफेल भारत को किससे मिला है। एक महत्वपूर्ण यूरोपीय देश है, मैंने ये संकेत कर दिया। तो राफेल जो है भारत को मिला है और निश्चित तौर पर इसके माध्यम से भारत ने अपनी वायु रक्षा को और अधिक सुसज्जित करने की कोशिश की है। लेकिन केवल इक्का दुक्का ऐसी व्यवस्था से तो काम नहीं चलेगा ना। जब आपका पड़ोसी खुद इतना अधिक उन्नत हो रहा है तो आपको भी उसकी तुलना में अपने आप को और अधिक मजबूत होना होगा। और हम ये भी कह रहे हैं कि भाई दो तक एक विकसित देश के तौर पर हम अपने आप को व्यवस्थित करेंगे, स्थापित करेंगे। तो ऐसे में केवल एक ही एंगल से नहीं बल्कि तमाम कई सारे जो एंगल्स हैं उसके आधार पर भी भारत को टटोलने की आवश्यकता हो जाती है। तो यहाँ इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि चीन हाल के समय में अपने एयर पावर के कंटेक्स्ट में बहुत अधिक ग्रोथ कर रहा है और ऐसे में भारत को भी अपने एयर पावर के कंटेक्स्ट में अपने फाइटर शॉर्टेज को लेकर के जो स्थिति है उसको जल्द से जल्द दुरुस्त करने की आवश्यकता हो जाती है। जब तक फाइटर प्लेन्स, fighter jets के शॉर्टेज को भारत दुरुस्त नहीं करेगा तब तक जो ये खतरा है ये भारत के संदर्भ में मंडराता ही रहेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। भारत के द्वारा अभी कुछ महत्वपूर्ण गतिविधियों पर तो काम किया ही जा रहा है, जैसे कि तेजस एम के वन भारत के पास में है, तो तेजस एम के टू प्रोग्राम को लेकर के भी भारत के द्वारा काम किया जा रहा है। इसके अलावा भारत फिफ्थ जनरेशन के स्तर पर जो बहु भूमिका वाले fighter jets हैं इनके निर्माण पर भी काम कर रहा है, लेकिन भाई इसमें अभी समय लगेगा, है ना। और चीन क्या कर रहा है, चीन एग्जीबिशन में ला रहा है। चीन के पास में एट प्रेजेंट ये क्षमता मौजूद हो चुकी है। तो ऐसे में भारत को विचार करने की ज़रूरत है या नहीं है कि अपने लेवल पर भी हम कुछ ऐसी व्यवस्था करें ताकि किसी भी विपरीत परिस्थिति में, किसी भी तात्कालिक विपरीत परिस्थिति से निपटने के लिए हम अपनी जो वायु रक्षा प्रणाली है, वायु रक्षा सुविधा है, सुरक्षा है, ये हम और बेहतर तरीके से मजबूत कर सकें। तो इन पहलुओं पर भी भारत को, भारत की सरकार को और भारतीय वायुसेना को ध्यान में रखने की आवश्यकता होगी। तो इस चर्चा के माध्यम से मैंने आपको ये बताने की कोशिश की है कि चीन के द्वारा जो महत्वपूर्ण रक्षा प्रौद्योगिकियों का इस्तेमाल करते हुए जे थर्टी फाइव ए या फिर जो एच क्यू मिसाइल तकनीक है इसका इस्तेमाल जो किया जा रहा है ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है। अमेरिका के साथ जो एक तुलना की स्थिति देखी जा रही थी कि भाई F thirty five का ही इसने कॉपी किया है या कॉपी नहीं किया है, उसको लेकर के भी मैंने आपको बता दिया। जो stealth प्रौद्योगिकी है उसके बारे में भी मैंने आपको एक बेसिक सी जानकारी दे दी है ताकि आपको समझ में आ जाए। इसके अलावा जो भारत के संदर्भ में एक सुरक्षा चुनौती की स्थिति उभर रही है इस पूरे मद्देनज़र, इसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। निश्चित तौर पर यह टॉपिक आपकी इंटरनेशनल रिलेशन के ख्याल से जो आपकी समझ है उसको बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। इसके अलावा एक बात मैं आपको और बता दूं कक्षा की समाप्ति से पहले कि एक P two I foundation batch की शुरुआत 11 नवंबर से की जा रही है, यानी कि अगले मंडे से की जा रही है। यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, यदि आपको लगता है कि जीएस में अभी आपकी स्थिति तंग है, जीएस के विषयों को अभी आप सही तरीके से नहीं समझ पा रहे हैं, तो ये बैच आपके लिए बहुत अधिक उपयोगी हो सकता है, क्योंकि इसके ज़रिए हम लोग हर एक विषय के हर एक टॉपिक को बहुत ही विस्तार से बता रहे हैं, समझा रहे हैं। साथ ही इसके ज़रिए आप लगातार नियमित तौर पर टेस्ट भी दे सकते हैं, जिससे आप अपनी जो स्थिति है, आपका जो प्रोग्रेस भी हो रहा, जो भी हो रहा है, उसका आप लगातार मूल्यांकन कर सकते हैं, जिससे आपको अपनी दिशा निर्धारण करने में और अधिक मदद मिल सकती है। तो ये तमाम सुविधाएं इस P2I foundation batch के अंतर्गत मिल रही हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा कि यदि आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल कीजिए। DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही अफोर्डेबल फी में, यानी कि मात्र अट्ठाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इस संपूर्ण कोर्स का लाभ उठा सकते हैं। और जानते हो इसमें एक और खास बात क्या है, इसमें सी सेट और एसे की कक्षाएं भी बिल्कुल निःशुल्क करवाई जा रही हैं। कोई भी इसके लिए आपको अलग से फी देने की ज़रूरत नहीं है। टेस्ट सीरीज की सुविधा, एनसीईआरटी से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो सब आपको लाइव कक्षाओं के माध्यम से विस्तार से बताया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, ताकि आपकी तैयारी बेहतर तरीके से हो सके। तो इस लिहाज से यह जो कोर्स है आपके लिए बहुत अधिक उपयोगी हो सकता है। इसके अलावा फिर से मैं आपको बता दूं कि यदि आप में से कोई भी ऐसा कैंडिडेट जो कि चाहता है कि एनसीईआरटी की जो किताबें हैं वो हम आसानी से पढ़ सकें, सरल और सहज भाषा में पढ़ सकें, कई सारी किताबों की जो तादाद है वो देखने को मिलती है कक्षा छः से लेकर के नौवीं दसवीं तक में, ग्यारहवीं बारहवीं तक में, तो उसको यदि बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में आप पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप पांच पुस्तकों के इस सेट को खरीद सकते हैं। इसके लिए भी आप DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करते हुए इस पुस्तक के सेट को खरीद करके अपनी पढ़ाई को और बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये जो पुस्तकें हैं ये आपकी किसी भी प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अधिक लाभकारी हो सकती हैं। तो आज की चर्चा दोस्तों हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके अलावा यदि आपके पास में कोई क्वेरी है, किसी भी प्रकार का कोई सवाल आप मुझसे पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप मुझसे इस मेल आईडी के जरिए संपर्क कर सकते हैं। साथ ही आप मुझसे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से जुड़ सकते हैं, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मुझे मेरे इस इंस्टाग्राम चैनल के माध्यम से भी फॉलो कर सकते हैं। तो आज की चर्चा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी भारी संख्या में शेयर कीजिए, ताकि वो भी इसके बारे में, चीन की गतिविधियों के बारे में जान सकें। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.